कि अधिए काई दिसे मोश चर्मा कैसे हैं सब लोग बैटर एक वाप फिर से तो आग गए आपका हमारे लेक्षर में गाइस रास के अंदर हम लोग ने जो है वो डियाई का डेटा इंडिप्रेशन का एक बढ़िया वाला जो है वो कॉंसेट हमने पढ़ा था वहाँ पर और आज की क्लास के अंदर हम लोग जो है वो अभी तक हमने जितने भी डियाई के कॉंसेट्स पढ़े है उनका एप्लिकेबिल्टी पढ़ने वाले है आज का कोशन है उसके अंदर कई सारे कॉंसेट्स जो है उनका एप्लिकेशन आएग बच्चों का जो रिव्यू था उस ताइम पे वो था कि सर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल जो है वो question ने पूछा गया है क्योंकि इसमें calculation आप खुद जब देखेंगे calculation बहुत ही worst calculation पूछी गई है बहुत ही dangerous calculation लेकिन आपको मैं पता दो जिस बच्चे को shortcut tricks पता है जिस हम लोगों ने तो पढ़ा हुआ है तो हमको ज़्यादा परेशानी नहीं आने वाली है तो आप पैनिक मत होईएगा question है अराम से आप देखेंगे question की statement समझेंगे क्या दिया हुआ है वो देखेंगे और उसके बाद जब हम इसको solve करेंगे तो लगेगा कि actual में कुछ भी नह data Decadal मतलब क्या होता है 10 साल Decadal का data जो है Decadal data आपको यहां पर दिया हुआ है किस का population का और electrical power production of a country मतलब को यह country है उस country के अंदर किसी 10 सालों के अंदर कितनी power रही और कितना उसकी population थी तो उसका data आपने को यहां पर provide किया हुआ है ठीक है तो यह कुछ इस तरीके का है population द और 2011 यह Decadal population दे रही है और इधर दे रहा है इनका क्या electrical power production यह power production दिया हुआ है ठीक है गीगावाट्स के अंदर है जैसे 1 गीगावाट्स में 1000 मिलियन वोट्स है 1000 मिलियन तो मैंले 10 गीगावाट्स में कितना हो गया 10,000 मिलियन वाट्स ओके हां जी इसके वेस पर आपको जो है वो कुछ questions है 37 से लेकर के 42 तक के जो है इनका क्या करना है solution करना है तो आईएगा हम लोग शुरुवात करेंगे हमारे question number 20 का सबसे पहला जो question दा वो यह है which decade किन 10 सालों में किन 10 सालों में registered the maximum growth rate of population मालब आपको population का data दिया हुआ है उन population के data के अंदर आपको यह बताना है किस 10 साल में मतलब 61-71, 81-71, 2001-21, 2001-2011, इन में से किन 10 सालों के अंदर जो है वो population के अंदर जो है वो maximum क्या हुआ है growth हुआ है आएगे का देखते हैं सबसे पहले अपने को बताना है 61-71, 71-81, 91-2001, 2001-2011, आपने को यह data बताना है 61-71, 81-81, 91-2001, 2001-2011, इसके अंदर अपने को growth बताना है अब 61-71 के अंदर देखेंगे growth कितना, तो rate कैसे निकलते हैं, 21-24 हुआ, अगर मैं बात करता हूँ मान लोग, 1961-71 का निकलना है तो हम क्या बोलेंगे, 21-24 हुआ, कितना 3 बड़ा, किस पर बड़ा, 3 अपन में, 21, अच्छा जी फिर, अगर हम निकलेंगे, 1971-71 से, ठीक है, और 1971-71 का, 1971-81 का, तो हम कैसे बोलेंगे, 71-81, 24-27 हुआ, कितना बड़ा, 3 बड़ा, किस पर बड़ा मैं निकालता हूँ 1991 से 2001 का 1991 से 2001 कितना हुआ 30 से 32 हुआ कितना बड़ा 2 बड़ा किस पर बड़ा 32 ऑच्छा जी आगे बड़ते हैं इसके बाद क्या 2000 2001 से ले करके 2011 कितना हुआ 32 से 35 हुआ मतलब कितना बड़ा 3 बड़ा किस पर बड़ा 32 पर ये तो आ गया जी ग्रोथ अब आपको इनका rate निकालना है और उसमें से बताना है किस decade में सबसे ज़्यादा growth हुई है अब एक बात बताओ, हाँ जी सर पूछो, देखो, 61-71 की अगर मैं बात करता हूँ 1971, 61-71, अगर मैं बात करता हूँ तो ratio जो है मेरा वो निकल के आया है क्या तीन बटे 21, ठीक है, हाँ जी, फिर 1971-81 की अगर मैं बात करता हूँ तो मेरा ratio निकल के आया है, दो बटे, यह देखो एक बार 71-81, तीन बटे 24, तीन बटे 24, ठीक है जी, फिर 1991 से ले करके 2001 की अगर मैं बात करता हूँ तो मेरा यह, यह आया कितना, दो बटे 30, ठीक है जी, और फिर 2001 से 2011 की अगर मैं बात करता हूँ तो क्या गया, तीन बटे 32, यह आपको जो है वो डेटा दिया हुआ है, चार साल का, यह आपका चार साल का जो है वो डेटा आपको दिया हुआ है और वो चार साल का जो डेटा है वो बेसिकली क्या बोलता है देखो 1961 से 71, 3 बटे 21, 71 से 81, 3 बटे 24, 1991 से 2001, 2 बटे 30, 2001 से 2011, 3 बटे 32 अब आपको इसमें से बताने कि किस डिकेड पे सबसे जादा जो है वो क्या हुई है ग्रोथ हुई है जिस बच्चे को शॉटकट नहीं बता वो बच्चा क्या करेगा 3 बटे 21 इंटू में 100, जैसे इसका, मैं एक बार यह करके दिखा देता हूँ तो क्या करेगा, 3 बटे 21 इंटू में 100, अग्रोथ रिट निकालेगा ठीक है, जैसे 21 इंटू, यह साथ पर गया, फिर साथ को इससे कटेगा 7 बंजा 7, अधाय गया 37, 4 जा 28, 14.2, मतलब 14. जो भी सम्थिंग आएगा मतलब वो बोलेगा कि इसका अंसर आगे, जी मेरा कितना 14%, कितना एप्रोक्सिमेट 14% और ऐसे करके करेगा, ऐसे करके फिर वो 71 से 81 का निकालेगा, फिर 1991 से 2001 का निकालेगा, फिर 2001 से 2011 का निकालेगा, बत क्यूं करेंEh Search कट पता है, फिर लोंग कट में जाने का कोई भी benefit नहीं है, आपको मैंने शोट Kriemorator का Rule, और denominator का Rule का बोलता है, जिसका denominator सबसे सबसे चोटा है, वह value सबसे weLiu सबसे बड़ी होती है, आप एक बार जोता है numerator के rule में, अगर मैं numerator को देखता हूँ, तो 3, 3 और 3, 3ों बड़े हैं, 3ों क्या है? बड़े हैं, चलो यह तो पहले short list हो गया, 1991 से चोटा रिनोमेटर किसका है ये 21, 24, 32 किसका इसका तो आंसर जो आएगा वो ये कि 1961 से 71 के अंदर जो growth rate है वो सबसे क्या है maximum क्या है सबसे maximum ये इसका जो है वो क्या है जी answer 61 से लेके 71 आप चाहे गर पे करके देख ले ना तीन बटे 21 के साथ compare करके देखना तीन बटे 24 को दो बटे 30 को या तीन बटे 32 को सब ये के अंदर जो है सबसे ज़्यादा जो growth rate आएगी वो आपके आएगी कहां पे 1961 से 71 क्यों क्योंकि shortcut पता होने चीए भाई shorter क्या बोलता है numerator denominator का rule लगेगा और numerator का rule हमने पढ़ा हुए classes में numerator का rule क्या बोलता है जिसका numerator सबसे ज़्यादा वो value सबसे ज़्यादा और denominator का rule क्या बोलता है जिसका denominator सबसे कम वो value सबसे ज़्यादा होती है ओके हां जी से लो जी यह हो गया question number 37 आईए question number 38 देखते है question number 38 क्या बोलते हैं आपको निकालना है average average decadal growth rate of population अब यह थोड़ा सा length ही हो जाएगा आपको बताना है average decadal growth rate in population मालो यह आपकी population है इसमें average decadal growth rate निकालना है growth कैसे हुआ अब यह देखो 20 से 21 हुई कितनी बड़ी एक बड़ी किस पे 20 into 100 फिर 21 से क्या हुई 24 वे कितनी बड़ी 21 से 24 वे कितनी बड़ी 3 बटे 24 into 100 फिर 24 से 27 वे कितनी बड़ी 3 बटे 27 into 100 ऐसे करके आपको निकालना है पहले हर decade का average हर decade का हर decade का जो growth निकाल लिया और फिर उनका average करना है तो कैसे करेंगे आप देखो आएगा देखते हैं सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ मान लो 1951 1951 से लेके 61 में जो growth हुई है वो क्या हुई है अगर हम बात करते हैं 20 से 21 हुआ कितना बड़ा एक किस पे 1 by 20 ठीक है जी फिर 61 से 71 कितना बड़ा अगर मैं बात करता, 61 से 71 कितना बड़ा, 21 से 24 हुआ, बोले तो, 3 बड़ा, किस पे, 21 पे, फिर, 71 से 81, कितना बड़ा, 3 बड़ा, 24 पे, फिर, 81 से 91, 27 से 30 हुआ, कितना बड़ा, 3 बड़ा, किस पे बड़ा, 27 पे, फिर, 91 से 2001, कितना हुआ, 30 से 32 हुआ, कितना बड़ा, 2 बड़ एक से लेके 2011, 32 से 35 हुआ, कितना बड़ा, तीन बड़ा, किस फे बड़ा, तीन बड़ा है जी, 32 फे, ठीक है, ये तो आ गया जी, growth, ये तो क्या जाएगा, growth, और बाद में क्या करना है, इस growth को divide कर देना किस से, ये जितने भी decade है, 6 decade है, 6 से divide करते हो, कि वो आ जाएगा जी, average decadal growth rate, क्या जाएगा, average decadal growth rate, अब अगर ये आ गया, अब इसमें growth कैसे निकालें, नॉर्मल रूल तो ये जी, जैसे ये एक बटे 20 है, तो एक बटे 20 इंटू में 100, इसी तरह करके, फिर 3 बटे 21 इंटू में 100, फिर 3 बटे 24 इंटू में 100, ऐसे से करके जो आएगा, उन देखो एक बटे 20, अगर मैं बात करता हूँ, एक बटे 20 को, तो 1 बटे 20 की value मैंने एक बार आपको बताई थी, आपको के ध्यान हो, मैंने आपको short cut लिख वाया थे, मैंने बोला, एक से लेके, 1 की value, 1 बार 2 की value, 1 बार 3 की value, वो आपको मैं लिख वाया था, आप उसके short cut मा हैं, एक बार बताओ, यह 3 बटे 21 है, यह तो 1 बटे 20 लिख लो, 3 बटे 21 को, 1 बटे 7 लिख लो, हाँ जी, 3 बटे 24 को, 1 बटे 8 लिख लो, हाँ जी, 3 बटे 27 को, 1 बटे 9 लिख लो, हाँ जी, 2 बटे 30 सी तो 2 बटे 30 लिखो, यह अब इसको 1 बटे 15 भी लिख सकते हो, 2 बटे 20 की value. तो 1 बटए 20 की value कैसे निगलेगा? यह 1 यह 20. ठीक है? तो में रस वह आ गया यह आ गया क्या 0.5 या फिर आप इसके बज़े 5% कितने आगी? 5%. 1 बटए 20 की value कितने होती है? 5%. 1 बटए 7 की value करवारक है? कितना? 14.28%. 1 बटए 8 की value कितने होती है? 12.5 एक बटे 9 की value 11.11 एक बटे 15 की value 6.67 और 3 बटे 32 की निकाल लो कैसे निकलेगी यह 3 आ गया यहां पे 32 है पॉइंट लग गया फिर क्या आ गया 0 फिर यह आ गया 32 फिर एक और 0 आएगा फिर जाएगा किस पे 9 पे ठीक है अब जाएगा जी यह किस पे तीन पे तो 96 इससरा करगे तो 0.93 इसका मदलब 0.93 का मदलब 9.3% 9.37% यह आ गया हर साल का grow हर decade का growth rate 5 14 5 प्लस 14.28 प्लस 12.5 11.11 6.67 प्लस यह इसका equal आपको लेना है अब मैंने क्या किया देखो हमने पहले हर decade का देखा कितना कितना बड़ा 51 से 61 51 से 61 20 से 20 हुई population मदलब एक बड़ा 20 पे 1 by 20 61 से 71 में जो है वो 21 से क्या हो गया 24 हो गया कितना बड़ा 3 बड़ा किस से 20 से तो हमने गए तीन बटे percentage निकालेगा बड़ हमको तो यादे shortcut हमने पढ़ा हुए क्या एक बड़े 20 की value तो एक बड़े 20 की value कितना होता है 5% तीन बड़े 21 की value 14.20 तीन बड़े 24 महलब एक बड़े 8 की value 12.5 एक बड़े 9 की value 11.11 एक बड़े 15 की value 6.67 और तीन बड़े 22 की value निकाल ली कितना 9.67 ये आगया हर decade का growth rate अब इस सब को add कर लो इनको जब मैं add करूँगा तो ये add करके मेरा आगया 98.93 93 लगवग तीक है अब इसको divide कर लो किसे 6 है sorry 98 बोला हुआ ये add करके आगया 58.93 इसको divide करूँगा किसे 6 है ये आगया जी मेरा average 9.82% ये मेरी आगी क्या growth rate क्या आगी growth rate कितने आगी 9.82 9.82 लो जी हमारा question ये था कि average decadal average decadal growth rate बताने है population की कितना आगया 9.82 ओके हाँ जी सर्ल लो जी हो गया यहां भी shortcut लगया अपना कुंसा वो fraction को याद गरने वाला ठीक है हाँ जी चलो आगे पढ़ते है अगला question जो है वो क्या बोलता है सर अगला question ये बोलता है based on the average decadal growth जो आपको average decadal growth आपने इनिकाली है उसके base पर बताओ what will be the population in year 2021 2021 में बताओ population क्या होगी देखो 2011 के अंदर population कितनी है सर 2011 के अंदर population कितनी 35 ठीक है ये है 2011 में आपको बताना है 2021 में कितनी होगी अगर मान लो population का average growth जो है वो कितना आ गया वो है 9.82% अगर इस में 35 में मैं 9.82% क्या कर दूँ तो मेरी population कौन से आ जाएगी 2021 की तो 35 का 9% निकाल लो 35 का 9.82% अगर मैं अप्रोक्स लिता हो मान लो तो कितना हो गया 10% हो गया ये 9.82 है ना कितना हो गया अप्रोक्स 10% हो गया तो 35 का 10% कितना हो गया 3.5 इसमें 3.5 एड कर लो इसमें 3.5 क्या कर लो एड तो 35 और 3 कितना हो गया 38.5 एप्रोक्सिमेटली किसके एक वोल है बी के ये बोलता है कोशन कि बेस ओन्दा एवरेज डिकेडल ग्रोथ रेट जो आपने ऊपर एवरेज डिकेडल ग्रोथ रेट निकाली है उसके बेस पर बताना है what will be the population इंदा ये 2021 2021 के अंदर जो है वो population क्या रही है तो population क्या रही है वो आपको निकालना पड़ेगा उसके बेस पर आपने देख लिया तो ये आपका आगया अंसर कितना मालो आपका एवरेज जाद है कितना 9.82 तो 35 में 9.82 परसेंट क्या कर लो एड कर लो अंसर आ जाएगा अब 9.82 एप्रोक्सिलेट 10 परसेंट हो गया तो 35 का 10 परसेंट कितना हो गया साड़े तीन 35 प्रस साड़े तीन कितना हो गया 38.5 ओके हाँ जी सर चलो आगे बढ़ते अगला कोशन क्या बोलता है In the year 1951 what was the power availability per person 1951 के अंदर आपको बताना है power availability per person ठीक है कितनी power available है per person के साब से अब देखो आपको जो power दे रखी है वो कितनी है 10 gigawatts और एक gigawatts के अंदर जो है हमने पढ़ा था कितना था यह देखो 1 गीगवर्ट में कितना था? 1000 मिलियन ठीक है? तो आपको बताना है कि per person जो है वो कितना आएगा? Per person तो किसे निकालेंगे? यह जी कितना? 10 51 के अंदर कितनी है? 10 मिलियन ठीक है? और एक में कितना होते है? 1000 तो यह कितना हो गया? 1000 अब उन में कितने 20 कितने थे पॉपुलेशन कितनी है 20 मिलियन अब ये जो है ये कितनी है ये जो आपको दे रखा है एक गीगावाट में कितना होता है 1000 मिलियन वाट ठीक है हाँ जी और ये जो दे रखा है ये कितना दे रखा है आपको जो पॉपुलेशन दी हुई है वो दी GigaWatts में कितना हो गया यह हो गया सब? 10,000 कितना? 10,000 और यह 10,000 GigaWats available था, कितने लोगों के लिए? 20 Million 10,000 Million Wats available था किसके लिए? 20 Million के लिए तो यह Million से Million तो कट गया अब इसको कट दो कितना हा गया? 500 अंसर क्या हा गया? 500 Wats 500 Wats जो है, वो क्या है? अगला कोशन क्या बोलता है इन विच डिकेड में एवरेज पावर अवेलेबिल्टी पर परसन जो है वो क्या है maximum in which decade किस decade के अंदर average power availability जो है वो क्या है जी आपका maximum maximum बताने मारा किस decade में ये नीचे आपको दे रखे 1981 से 1991 1991 से 2001 2001 से 2011 और 1971 से 1981 इन में से किस decade के अंदर किस decade में किस 10 सालों के अंदर जो है वो average power availability जो है वो क्या है पर सनवाँ से maximum ये बहुत ही dangerous जो है वो question पुछा गया बहुत ही technical वो थोड़ा सा time consuming आपको बताना क्या है जैसे 81 से 91 अगर मैं बात करता हूँ अब पहले ये बताँ average power availability निकलेगा कैसे per person कैसे निकलेगा वो सर ऐसे निकलेगा आप low power availability ठीक है डिवाइड में कर दो क्या जैसे average power availability upon average population upon average population और वो आप का अंसर आ जाएगा मालब ये बोलता है in which decade किस decade में average power availability per person वो क्या है maximum तो कैसे करेंगे average power availability ले लो और डिवाइड कर दो किसे average population से आप का अंसर आ जाएगा हाँ जी तो जैसे ये ऐसे है 71 से 81 81 से 91 91 से 2001 और 2001 से 2011 अब यहाँ पर अगर मैं लेता हूँ 71 से 81 81 से 91 91 से ये और फिर ये ये तो आगे किसका ये आपको पहले average निकालना पड़ेगा इनका और इसी के यहाँ पर इनका भी average निकालना पड़ेगा ठीक है और फिर इनको डिवाइड करेंगे और अपने को पता चल जाएगा अब मैं एक माँ निकाल के दिखाता हूँ आपको देखो आपको question में बताना कि है in which decade किस decade मे average power availability per person was maximum तो पहले हर decade में देखना पड़ेगा कि average power availability है कितनी जब चारों का निकल जाएगा फिर इनका maximum निए फिर उन में से जो maximum होगा वो पनाम स्वरा जाएगा आओ देखते हैं जैसे इसका पहले average power availability निकालो 71 से 81 का 71 से 81 का बनाब 71 से 81 का अगर average power availability निकालते हो तो कैसे करते हो 71 में कितना था 25 81 में कितना है 40 डिवाइड में 2 कितना आ गया 40 और ये 25 कितना हो गया 65 65 डिवाइड में 2 जो है ओ कितना हो गया 32.5 कितना हो गया 32.5 ऐसे सब का निकाल लो तो जैसे इसका आ गया 32.5 40, 50, 90 90 डिवाइड में 2 इसका आ गया 50 और 80 8 और 5 130 डिवाइड में 2 130 डिवाइड में 2 करो कितना गया 65 80 और 100 कितना गया 180 डिवाइड में 2 करो कितना गया 90 ठीक है ये तो आगे जी क्या average ये जो आपकी पावर है अवेलेबिल्टी ये आ गया अब निकालो average population कैसे जैसे 71 से 81 की निकाल लिएड में 2 आप डिरेक्ट लिए कर लो 24 और 27 कितना हो गया 7 और 4 11 51 51 डिवाइड में 2 51 डिवाइड में 2 करेंगे तो किना 25 कितना हो गया 25 फिर 30 और 27 कितना हो गया 57 57 डिवाइड में 2 करेंगे तो कितना हो गया 28.5 फिर 30 और 32 कितना हो गया 62 डिवाइड में 2 करेंगे तो कितना हो गया और 32 और 35 कितना हो गया 67 67 डिवाइड में 2 करेंगे तो कितना हो गया अब आपको क्या करना है दोनों में comparison ठीक है कैसे करेंगे यह 1981 81 से 91 ठीक है फिर 91 से 2001 फिर 2001 से 11 और फिर 71 से 81 चलो जी 81 से 91 वाला देखो 81 से 91 वाला यह है 45 अपॉन में 28.5 फिर 91 से 2000 के अंदर देखो 65 अपॉन में 31 फिर 2001 से 2011 वाल में 90 अपॉन में 33.5 फिर 71 से 81 वाला देखो 32.5 अपॉन में 25.5 अब इनको देखके यह बताओ सबसे ज़्यादा जो है वो कहां पर हुआ होगा इनके बेस पर अगर देखते हैं तो आप यह देखो जनली यह नीचे वाला जो है ना आप इसके बेस पर आप क्या करोगे इसको approximation पर काम चलेगा अब एक बात बताओ यह है 45 और यह है 28 अठास का दुगना कितना होता है 28 का क्या होता है 38 का डबल होता है 56 अगर आप देख रहे हो चीनिफल और यह हो darike 2500 होता है जो कितना होता है लगबगétais 99 और यह कहें 90 मलतивает temporal से थोड़ा सा कम है double से बहुत ज़्यादा और ट्रिपल से कम अच्छा यहां देखो एक अद के हैं 25 का डब़्य कितना होता बो ठीस का डबल होता है 5 तो यह मलतbersक्तरीअ कम यह 12 के 400 कम है यह और 62 के बाद बचेंगे उनली के उटपर कितने तीन और इधर 33 का दुगना 34 भी हो 34 का दुगना 68 और 68 के बाद देखो यह है कितना margin 90 समझ रहे हो तो ज्यादा बड़ा जो हो प्राइमा फेसी देखने में कंप्यूट नहीं करना देखने में लग गया कौन सा है जी देखने मे जो है आपका जो है पावर अविलिबिल्टी पर परसन जो है वो maximum कहां पर आपका 2001 से लेगे 2011 तो answer जो हैगा आपका C ओके हाँ जी सर इस तरीके से करना होता है तो यहां पर आपने किया क्या आपने सर पहले तो पहले तो इनका वो निकाले एवरेज निकाल लिया तो 25 से 40 है तो एवरेज 25 प्लस 40 डिवाइड में 2 यह आ गया 40 प्लस 50 डिवाइड में 2 यह आ गया 50 प्लस 80 डिवाइड में 2 यह पाँच आप इनको क्या करना है आपको देखना है कि पर परसंग क्या आती है मालो तो उसके बेस पर आपने क्या किया बत्रिस पॉइंट पांच डिवाड़ में पच्छिस यह आपने कर लिया यह आ गया अब इनमें देखो डबल से भी प्राइमा फेसित देखो कूं सा 2011 ओके हां जी सर चलो आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन वाइवट परसेंट आपको परसेंट बताना है इंक्रीज हो गया 1951 से लेकर 2011 1951 थे इंदर आप देखो पावر का प्रोडक्शन कितना था 1951 के अंदर पावब का प्रोडक्शन था 10 और 2011 के अंदर यो प्रोडक्शन था 100 तो इकική जो इसमें computation है वो थोड़ी सी ज़्यादा है बट अगर आपको shortcut पता है ना तो उसके बाद कुछ भी नहीं है तो इसमें तीनचा shortcut लगे numerator denominator का rule लग गया basic comparison लग गया और एक लग गया अपना shortcuts का जिसके अंदर हमने proportion का shortcut मारा था जैसे 1 by 2 की value क्या 1 by 3 की value 1 by 4 1 by 6 1 by 7 1 by 8 1 by 10 1 by 12 ये सब इनका proportion तो आपको मैंने बोला था कि उसका आप याद कर लिजेगा आई होप आपको आपने याद भी क्या होगा और इसका application भी आपको समझ में आ गया होगा ओके जी लेक्चर कैसे लगा comment कर गए जरूर बताइएगा अच्छा लगा तो अच्छा अच्छा comment कीजिएगा और एक चोटी सी information देना चाहता हूं रजिस्ट्रेशन अभी चल रहे हैं जून 2020 के अंदर जो paper होना है NTN8 का तो उसके लिए हम online batch प्रोवाइड करवाते हैं हमारे online batch के अंदर आपको मिलेगा सारी वीडियो पेपर नंबर वन एस पेपर नंबर टू कोमर्स की ठीक है पेपर वन अगर आपका है कोमर्स नहीं है तो आप हमारा separate paper वन भी ले सकते हैं जिसके अंदर आपको सारी की सारी वीडियो जैसे यह वीडियो वैसे प्लस में मिलेगा आपको सारा study material hard copy में जैसे यह हमारे डियाई की booklet है इसी तरह करके जो है आपको सारी booklet जो है वो मिलेग बागे का question करते हैं हमारी next class में तब तक के लिए thank you very much